Hello everyone, welcome to our channel MealoManager. पहले की वीडियो में हमने बात की थी कि अलग-अलग प्रकार के Grains कौन से होते हैं। आज हम उन्हीं में से एक और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस finger millet यानी रागी या नाचनी की बात करेंगे। इससे पहले कुट्टू और राजगिरा पर वीडियो बना चुके हैं, उन्हें भी आप देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आई बटन पर क्लिक करके भी आप वीडियो देख सकते हैं। अब बात करते हैं finger millet यानी रागी के बारे में। हम समझेंगे कि इसका origin कहाँ हुआ था, Cultivation कहाँ होता है, न्यूट्रिएंट प्रोफाइल और health benefits को हम समझेंगे और इसकी common dishes के बारे में जानेंगे। पहले बात करते हैं origin की। तो इसका origin ईस्टर्न अफ्रीकन हाईलैंड्स में हुआ था। इथोपिया और युगांडा में इसका origin हुआ है ऐसा माना जाता है। इथोपिया के अक्सम सिटी में 5000 साल पुराने रागी के सीड्स मिले थे। इथोपिया में और युगांडा में डोमेस्टिकेशन होने के बाद फिर ये इंडिया और साउथर्न अफ्रीका में आया। इंडिया में भी रागी का कल्चर बहुत पुराना है। एंशियंट संस्कृत राइटर्स ने भी अपनी रचनाओं में रागी का उल्लेख किया है। वे इसे रजिका कहते थे। एक समय रागी भारत में बहुत प्रचलित था और साउथ इंडिया में लोगों का तो यह मुख्य धान्य था। लेकिन आजकल ज़्यादातर लोगों की डाइट में रागी नहीं होती। हालांकि तमिलनाडु और कर्नाटका के रूरल एरियाज़ में आज भी यह लोगों का मुख्य धान्य है, पर ज़्यादातर लोग आज रागी से दूर हो गए हैं। तो अब बात करते हैं रागी के Cultivation के बारे में। finger millet एशिया और अफ्रीकन कंटिनेंट में ग्रो किया जाता है। ये यूजुअली हाई अल्टीट्यूड यानी ऊंची जगहों पर कल्टीवेट करते हैं और इसे मध्यम बारिश की ज़रूरत होती है। ये हार्श क्लाइमेट में भी ग्रो हो जाता है और अलग-अलग तरह की मिट्टी में भी ये आराम से ग्रो करता है। अफ्रीका में Uganda, Kenya, Zimbabwe, Ethiopia, Madagascar ये कंट्रीज़ में इसका ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। एशिया की बात करें तो India, Nepal, Sri Lanka, Malaysia, China और जापान में finger millet का प्रोडक्शन होता है। इंडिया में कर्नाटका में सबसे ज़्यादा रागी का प्रोडक्शन होता है। उसके अलावा तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, बिहार और यूपी के कुछ इलाकों में इसकी खेती होती है। रागी एक रब्बी सीजन क्रॉप है, यानी बेसिकली विंटर में कल्टीवेट करते हैं। साउथ इंडिया में रागी को इंटरक्रॉपिंग सिस्टम में कल्टीवेट करते हैं। इंटरक्रॉपिंग सिस्टम यानी किसी लेग्यूम के साथ या किसी अन्य धान्य के साथ रागी को कल्टीवेट किया जाता है। अब बात करते हैं इसकी न्यूट्रिशनल प्रोफाइल की। अगर हम 100 ग्राम रागी लेते हैं तो उसमें 76 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स, 8 ग्राम फाइबर होते हैं। अब फाइबर ये एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट ही होता है, तो टोटल कार्बोहाइड्रेट 84 ग्राम भी हम कंसिडर कर सकते हैं। साथ ही इसमें 8 ग्राम प्रोटीन होता है और 4.2 ग्राम्स फैट होता है। विटामिन्स की बात करें तो vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B five और बी नाइन यह होते हैं। साथ ही इसमें विटामिन डी भी प्रेजेंट होता है। मिनरल्स की अगर बात करें तो इसमें आयरन और कैल्शियम अच्छी खासी मात्रा में होते हैं। इनके अलावा पोटेशियम, मैंगनीज, जिंक, कॉपर यह भी होते हैं।
फैट्स में ज़्यादा अमाउंट पूफा यानी पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड की होती है। पूफा ये एक हेल्दी फैटी एसिड है और इससे शरीर को फ़ायदे ही होते हैं। अलग अलग ड्राई फ्रूट्स में भी ये पूफा होता है। सनफ्लावर ऑयल भी इसीलिए अच्छा माना जाता है क्योंकि इसमें पूफा होता है और यही पूफा रागी यानी नाचनी में भी प्रेजेंट होता है। रागी इतनी न्यूट्रिशियस है कि International Crop Institute for Semi Arid Tropics Association ने जो सूखे और रेगिस्तानी इलाके हैं वहाँ जो माल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण है और न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी है उसको ओवरकम करने के लिए रागी को एक पोटेंशियल क्रॉप बताया है। रागी को स्टोर करना भी बहुत आसान होता है। रागी को हम बहुत समय तक स्टोर कर सकते हैं, इसलिए जिन इलाकों में सूखा पड़ा है वहाँ के लिए रागी बहुत अच्छा ऑप्शन है। ये दस सालों तक आराम से स्टोर किया जा सकता है। तो अगर किसी एरिया में सूखा पड़ा है तो रागी पूरे साल भर आराम से वहाँ खाया जा सकता है। तो अब बात करते हैं रागी के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। तो सबसे पहला तो यही है कि कैल्शियम का बहुत ही अच्छा सोर्स है रागी, तो बोन को स्ट्रांग बनाए रखता है और ओस्टियोपोरोसिस जो कि 50 की एज के बाद होता है उससे भी ये बचा सकता है। हाई आयरन लेवल के कारण हीमोग्लोबिन भी बढ़ाने में यह मदद करता है और एनीमिया से भी बचाता है। अब एनीमिया एक वैसी कंडीशन है जब हीमोग्लोबिन 9 या 9 10 से कम हो जाता है तो उस कंडीशन को हम एनीमिया कहते हैं। अलग अलग कंट्रीज़ में एनीमिया का अलग अलग क्राइटेरिया है। जैसा यूएस में माना जाता है कि 12 से नीचे अगर हीमोग्लोबिन आ जाए तो एनीमिया है, बट इंडिया में यूजुअली 9-10 से नीचे एनीमिया को कंसिडर करते हैं। इसके साथ इसका तीसरा बेनिफिट ये है कि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है और फाइबर्स भी ज़्यादा होते हैं, तो ये ब्लड शुगर को मेंटेन करता है और डायबिटीज़ कंट्रोल करने के लिए भी अच्छा होता है। रागी बॉडी को नेचुरली रिलैक्स करता है। ये डिप्रेशन, एंजाइटी यानी नर्वसनेस और इंसोम्निया यानी नींद ना आने की बीमारी, इन सब में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। रागी से आपको ये सभी कंडीशंस में काफ़ी हेल्प मिलती है। मेड इंडिया करके एक संस्था है, इस संस्था ने ईयर 2000 में एक रिसर्च किया था कि जिन्हें माइग्रेन है उन लोगों के लिए भी रागी का कंजम्पशन फ़ायदेमंद होता है। उन्हें माइग्रेन में थोड़ी राहत रागी से मिल सकती है। हाई फाइबर होने के कारण वेट लॉस के लिए भी रागी अच्छी होती है। आजकल हम देखते हैं कि ओट्स को वेट लॉस के लिए बहुत प्रीफर करते हैं, लेकिन रागी भी वेट लॉस के लिए ओट्स जितनी अच्छी साबित हो सकती है। लेकिन ओट्स की मीडिया ने बहुत हाइप कर रखी है और ओट्स बनाने भी, भी आसान होते हैं, तो ओट्स बहुत पॉपुलर है। लेकिन रागी भी एक अच्छा ट्रेडिशनल ऑप्शन हो सकता है वेट लॉस के लिए। रागी में लाइसिन और मिथियोनाइन होता है जो स्किन को रिंकल्स और सैगिंग से बचाता है और आपको यंग रखने में मदद करता है। कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी रागी कम करता है और लीवर पे जो एक्सेस फैट है उसे भी निकाल देता है। अगर हम रागी को स्प्राउट होने देते हैं यानी अगर हम उसे अंकुरित होने देते हैं तो रागी में विटामिन सी की क्वांटिटी बढ़ जाती है, तो ये आयरन एब्जॉर्प्शन में भी मदद करता है। हाई कैल्शियम और आयरन होने की वजह से ये छोटे बच्चों और बुजुर्गों के लिए एक्सेलेंट साबित होता है। यूजुअली क्या होता है, ओल्ड एज पीपल और चिल्ड्रंस में आयरन और कैल्शियम की कमी होती है। रागी में ये दोनों प्रचुर मात्रा में होते हैं, तो रागी इनके लिए बहुत बेनिफिशियल है। रागी को एज अ विनिंग फूड भी यूज़ करते हैं। जो महिलाएं प्रेग्नेंट है उनके लिए भी रागी बहुत अच्छी होती है। साथ ही ये रागी लैक्टेशन इंक्रीज करने में भी मदद करती है। रागी में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती है, तो ये फूड पॉइजनिंग करने वाले बैक्टीरिया और स्किन इन्फेक्शन करने वाले बैक्टीरिया को रोकता है। रागी ग्लूटेन फ्री होता है, तो सीलिएक डिसीज या लैक्टोज ग्लूटेन डिसऑर्डर में भी रागी यूजफुल होता है। रागी अल्सर को रोकने में मदद करता है। अल्सर यानी एक रोग होता है जो पेट में प्रेजेंट एसिड के कारण पेट की इनर सरफेस को डैमेज कर देता है, तो इस डिसीज़ में भी रागी हेल्पफुल होता है। रागी में एंटीऑक्सीडेंट्स भी काफ़ी होते हैं। रागी नर्वस सिस्टम को भी बूस्ट करता है। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम करके एक डिसीज़ होता है जिसमें पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, डायरिया होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है और पेट में गैस जम जाती है, तो रागी इरिटेबल बाउल सिंड्रोम ये डिसीज़ में भी काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। रागी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। पहले इंडियन लोगों की डाइट में रागी अच्छी क्वांटिटी में थी, लेकिन आज हमारी डाइट में रागी अब्सेंट है और है भी तो बहुत कम क्वांटिटी में है। जितनी रा, जितने रागी के हेल्थ बेनिफिट है उसके कारण तो हमारी डाइट में रागी होनी ही चाहिए। रागी का इम्पोर्टेंस हम इस बात से भी समझ सकते हैं कि वियतनाम करके एक कंट्री है जहाँ रागी को एज अ मेडिसिन यूज़ करते हैं जब कोई महिला बच्चे को जन्म दे रही होती है तब, और छः महीने से बड़े बच्चों को रागी की लापसी विनिंग फूड करके दी जाती है। अब हम बात करते हैं रागी की common dishes की। इससे डोसा बनता है, इडली बनती है, भाकरी या रोटी बनती है, रागी सत्व से उसके लड्डू बनते हैं, रागी का हलवा भी बनता है, कुकीज़ भी बनती है। कर्नाटका में रागी के मुद्दे बहुत पॉपुलर है, इसको आप रागी की बाटी भी कह सकते हैं। तमिलनाडु में रागी की पॉरिज यानी जिसे वो लोग कॉन्जी कहते हैं वो बहुत पॉपुलर है। महाराष्ट्र के कोकण में इसका आम्बिल बनाकर खाते हैं। कुछ लोगों को रागी के ब्लैंड टेस्ट की वजह से यानी ऐसे उसकी सौम्य टेस्ट की वजह से रागी पसंद नहीं आती, तो आप इसको पहले रोस्ट करें और बाद में भी आप इसको खा सकते हैं। या फिर हम जो रोटी का आटा है उसमें रागी का आटा seven is to three ratio में मिलाकर, यानी अगर आप चार बाउल गेहूं का आटा लेते हैं तो उसमें वन एंड हाफ बाउल रागी का आटा मिक्स करके उसकी रोटी बना सकते हैं। ये बहुत अच्छा साबित होता है। बहुत सारे dietitian seven is to three formula को वेट लॉस के लिए भी रिकमेंड करते हैं। आप वीक में तीन चार बार ऐसी रोटी बनाकर खा सकते हैं अगर आपको सिर्फ रागी पसंद नहीं है तो। तो ये था finger millet यानी रागी पर वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.